हेलो फ्रेंड्स, टेस्टी ट्रीट्स में आपका स्वागत है। आज मैं बिहार में बनने वाली एक और popular डिश लेकर आई हूँ, Dal pithi, जिसे ज़्यादातर गर्मियों में बनाया जाता है। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ आधा ग्लास अरहर दाल लिया है। आप यहाँ अरहर दाल की जगह मसूर दाल भी ले सकते हैं। दाल को हमें अच्छी तरह दो तीन पानी धो लेना है। अब कुकर में इस दाल को बनाएंगे। जैसा नॉर्मल दाल बनाते हैं उस तरह दाल बना लें। कुकर में दाल डाल दिया, एक ग्लास पानी डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक और एक चम्मच घी डालेंगे। घी डालने से दाल का स्वाद बहुत बढ़ जाएगा और साथ ही कुकर का ढक्कन गंदा नहीं होगा। ढक्कन लगाकर हमें गैस का फ्लेम हाई कर देना है और कुकर में एक विसिल आने देना है। जब एक विसिल आ जाए तो गैस का फ्लेम कम कर दें। लो फ्लेम पर हमें इसे पाँच मिनट तक पका लेना है। पाँच मिनट में ये दाल अच्छी तरह पक जाएगा। गैस का फ्लेम बंद कर दें। अब पिट्ठी बनाने की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए एक बर्तन में आप दो कटोरी आटा लें। इसमें आधा चम्मच नमक, वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हाथों से अच्छी तरह रगड़ कर डालें। अब इसमें एक ऐसा इंग्रेडिएंट डालेंगे जिससे इसका फ्लेवर बहुत बढ़ जाएगा, वो है अचार का मसाला। आप किसी भी अचार का मसाला डाल सकते हैं। इसमें मैंने एक चम्मच अचार का मसाला डाला है। वन फोर्थ चम्मच जीरा डालें। आप अचार का मसाला ज़रूर डालें। अचार का मसाला डालने से ही इस Dal pithi का स्वाद कई गुना बढ़ जाता है। सभी सामग्री को अच्छी तरह मिला लें। इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हमें एक सेमी सॉफ्ट डो बना लेना है। जिस तरह का हम रोटी बनाने के लिए आटा गूंथते हैं उसी तरह का हमें आटा गूंथ लेना है। आटा को अच्छी तरह बसल कर गूंथें। इसे ढककर रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तब तक आगे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मैंने दो प्याज, लहसुन की कली और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। प्याज, लहसुन और अदरक को बारीक काट लेना है। दो हरी मिर्च और दो टमाटर को भी हमें बारीक काट लेना है।
आटा को भी रखे पाँच से सात मिनट हो गए हैं। इस डो से एक बॉल बना ले। बॉल बड़े साइज़ का बनाना है, क्योंकि हमें एक बड़े साइज़ की रोटी बनानी है। सूखा आटा लगाते हुए हमें एक रोटी बना लेना है। रोटी को हमें चारों तरफ से बराबर बेलना है। एक समान बेलते हुए हमें कुछ इस साइज़ का रोटी बना लेना है। अब एक ग्लास या कटोरी लेंगे और इससे छोटी-छोटी पूड़ियाँ काट लेंगे। इस रोटी से जितनी पूड़ियाँ कट जाए उतना काट लें। यहाँ करीब सात पूड़ियाँ बनी है। एक्स्ट्रा डो को हटा लेते हैं। इस पूड़ी से हमें कुछ इस तरह से करते हुए एक डिज़ाइन बना लेना है। उंगली का यूज़ करते हुए आप ऐसे बीच में दबा दें। इस तरह ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाता है। इसी तरह हमें सारे डिज़ाइन को बना लेना है। शुरू में ये डिज़ाइन बनाने में थोड़ी दिक्कत होगी, लेकिन एक बार प्रैक्टिस करने से ये डिज़ाइन बन जाता है। मैं आपको एक और डिज़ाइन दिखा देती हूँ, आप चाहें तो वो भी डिज़ाइन बना सकते हैं। इसमें तीन कोना रहेगा। आप इस तीन कोने वाले पिट्ठी को भी बना सकते हैं
या चार कोने वाले पिट्ठी को।
आपको जो आसान लगे वो डिज़ाइन बनाइए। देखिए बनाना कितना आसान है। हमें बीच में अच्छी तरह प्रेस कर देना है।
कॉर्नर को हमें चिपकाना नहीं है। खुला रहने से ये पिट्ठी अच्छी तरह पकेगा।
इस तरह सारी पिट्ठी बनकर तैयार हो गई। गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें एक चम्मच सरसों तेल और दो चम्मच घी डालेंगे। आप केवल घी से भी बना सकते हैं। इसमें एक चम्मच जीरा डालें। आप इसी समय दो तेज़पत्ता डाल दें। मैं डालना भूल गई थी, उसे बाद में डाली हूँ। अब इसमें कटी हुई हरी मिर्च, कटा हुआ लहसुन डालकर थोड़ी देर भून लेंगे। लहसुन जब पक जाए तब कटा हुआ प्याज को भी डाल देंगे। गैस का फ्लेम हमें यहाँ मीडियम रखना है। प्याज को हमें हल्का गुलाबी होने तक भून लेना है।
इसे बीच-बीच में चलाते हुए भून लें। देखिए प्याज का कलर हल्का चेंज हो गया है। अब इसमें कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। टमाटर को प्याज के साथ अच्छी तरह पका लें। इसमें हमें अब कुछ मसाला डालना है। वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर, वन फोर्थ चम्मच Jeera powder डालकर भून लें। मसाला हमें यहाँ बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि कम मसालों में भी यह Dal pithi बहुत टेस्टी बनती है। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक हमें बस थोड़ा डालना है, क्योंकि हमने दाल और पिट्ठी में भी नमक डाला है। अब इसमें कटा हुआ अदरक डाल दें और सभी को अच्छी तरह भून लेंगे। टमाटर अच्छी तरह गल गया है और मसालों से तेल भी रिलीज़ हो गया है। गैस का फ्लेम यहाँ कम कर देते हैं और दाल को चेक कर लेते हैं। कुकर से प्रेशर निकल जाने के बाद दाल अच्छी तरह गल गया है। अगर आपके पास लकड़ी की मथनी है तो उससे दाल को अच्छी तरह मथ ले। मैं यहाँ हैंड विस्कर से इसे मथ ले रही हूँ। इससे दाल अच्छी तरह घुल जाएगा।
यहाँ हमें दाल पतली चाहिए। अगर दाल गाढ़ी है तो आप गर्म पानी डालकर उसे पतली कर लें।
दाल को हमें तड़का में डाल देना है। यहाँ हमें थोड़ी और पतली दाल चाहिए, इसलिए मैं इसमें गर्म पानी डाल दे रही हूँ। गैस का फ्लेम हाई कर दें और हाई फ्लेम पर हमें इस दाल को अच्छी तरह उबलने देना है। दाल अच्छी तरह उबलने लगा है। अब इसमें तैयार पिट्ठी को डाल देंगे। पिट्ठी को हमें एक एक करके डालते जाना है। आप एक बार इस तरह Dal pithi बनाकर ज़रूर ट्राई करें।
अचार का मसाला डाल देने से इस Dal pithi का स्वाद बहुत बढ़ जाता है।
इसे डाल देने के बाद हमें इसे ढक कर पकाना है। इसे हमें करीब 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाना है। जैसे जैसे पिट्ठी पकेगी वो ऊपर आने लगेगी और ऊपर तैरने लगेगी। इसे ढक दें। इसे पकाते हुए मुझे 10 मिनट हो गए हैं। एक बार इसे चेक कर लेते हैं। सारी पिट्ठी देखिए ऊपर आ गई है। इसका मतलब ये अच्छी तरह पक गया है। देखने में ही ये Dal pithi कितनी सुंदर लग रही है, इसलिए इसे Dal ki dulhan भी कहा जाता है।
दस मिनट बाद गैस का फ्लेम बंद कर दें। इसके टेस्ट को और बढ़ाने के लिए हम इसमें एक चम्मच अचार का मसाला डालेंगे। गैस का फ्लेम बंद करने के बाद आप अचार का मसाला डालें। Dal pithi सर्व करने के लिए तैयार है। एक बार आप इस तरह बना कर देखिए, आपको इस Dal pithi का स्वाद बहुत पसंद आएगा। अगर आपको मेरी यह recipe पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।